जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नए वर्ष 2020 के पहले माह यानी जनवरी महीने के कुम्भ राशिफल के बारे में कि इस नए वर्ष का पहला महीना आपके लिए कैसा रहेगा, क्या-क्या आपके लिए लाभ की स्थितियां बनेंगी, किन चीज़ों में आपको सावधानी बरतनी होगी, आपके करियर में कैसा रहेगा, आपका व्यापार कैसा चलेगा, आपकी शिक्षा कैसी रहेगी, पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, आपका प्रेम संबंध, आपका स्वास्थ्य, सभी के बारे में हम विस्तार से बात करने वाले हैं। तो आपसे निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर नहीं किया है, साथ ही बने बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, इस वर्ष की शुरुआत में ही, शुरुआती महीने में ही कई ग्रहों का राशि परिवर्तन भी होगा और जिनका असर हमारे ऊपर देखने को मिलेगा। कुंभ राशि की हम बात कर रहे हैं और सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि जो जनवरी का महीना है उसमें कौन-कौन से ग्रह अपनी राशि परिवर्तित कर रहे हैं, आपके कौन से भाव में बैठने वाले हैं। उसके बाद हम बात करेंगे कि कौन सा ग्रह आपके लिए कैसे फल लेकर आया है, इस नए वर्ष की शुरुआत आपके लिए कैसी देने वाला है। तो दोस्तों, सूर्य की बात करें, सूर्य जो है चौदह जनवरी को अपनी राशि परिवर्तित करेंगे। चौदह जनवरी तक सूर्य आपके ग्यारहवें भाव में है, जो कि कर्म भाव कहा जाता है, शनि का भाव कहा जाता है। चौदह जनवरी तक आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे और चौदह जनवरी को आपके व्यय भाव में, आपके बारहवें भाव में सूर्य आ जाएंगे। इसके बाद मंगल का कोई राशि परिवर्तन इस महीने में नहीं है 2020 में। बुध ग्रह जो कि अपनी वाणी को सजाने में तत्पर रहते हैं, उनकी जो गोचर होगा वो तेरह जनवरी को होगा और तेरह जनवरी को बुध आपके व्यय भाव में आ जाएंगे। व्यय भाव यानी बारहवां भाव। तो सूर्य भी आपके बारहवें भाव में आएंगे चौदह को और तेरह को बुध आपके व्यय भाव में, बारहवें भाव में आएंगे, जहां ये दोनों मिलकर बुधादित्य योग का भी निर्माण करेंगे। जब भी सूर्य और बुध मिलते हैं, उनकी युति होती है, तो बुधादित्य योग का निर्माण होता है। गुरु की यदि हम बात करें तो गुरु बृहस्पति आपकी आय भाव में बैठे हुए हैं और शुक्र जो कि भोग और सांसारिक सुखों को देने वाले माने जाते हैं, ये आठ जनवरी को आपके पहले भाव यानी आपके ही भाव में, आपकी ही राशि में गोचर करने वाले हैं, यानी कुंभ राशि में आठ जनवरी को शुक्र आ जाएंगे। तो इस जो ये जो स्थितियां हैं इसकी, जो शनि की, यदि शनि की बात करें तो शनि ग्रह जो कि न्याय और परखने की क्षमता को जगाते हैं, इनका 24 जनवरी को राशि परिवर्तन हो रहा है, जो आपके बारहवें भाव में आएंगे। 24 जनवरी को आपके बारहवें भाव में शनि आ जाएंगे।
तो इसके अलावा राहु और केतु अपनी उसी स्थान पर बैठे हुए हैं। तो इस महीने जो ग्रहों की स्थिति है वो ये है, इस महीने चार ग्रह अपनी राशि परिवर्तित कर रहे हैं। तो ये जो आपके शुरुआती महीने में ही आपके बारहवें भाव में कई ग्रहों का जो जमावड़ा जमावड़ा हुआ है वो आपके लिए कैसे रिजल्ट्स लेकर आने वाला है। चलिए शुरू करते हैं हम प्रत्येक ग्रह के प्रभाव से कि कौन सा ग्रह आपके ऊपर क्या असर डालने वाला है। तो सबसे पहले हम शुक्र की बात करते हैं, क्योंकि इस वर्ष के शुरुआती ही दिनों में यानी जनवरी माह के पहले हफ्ते में ही शुक्र अपनी राशि परिवर्तित करेंगे। आठ जनवरी को शुक्र आपके लगन में प्रवेश करने वाले हैं और आठ तक आपके ये जो व्यय भाव है उसमें आपके बारहवें भाव में विराजमान रहेंगे। बारहवें भाव में शुक्र आपके व्यय भाव में विराजमान है। यहाँ आपका धन से जुड़ा हुआ कोई कार्य ना होते हुए भी आपको धन की प्राप्ति होगी, जो आपके कार्यों को पूरा करने में सहयोग करेंगे। शुक्र ग्रह जो होते हैं वो आपकी राशि के चौथे और नौवें भाव के स्वामी होते हैं और आपकी राशि में गोचर कर रहे हैं। तो जो पहला भाव होता है, जो लग्न होती है, वो आपकी छवि को दर्शाता है कि आपकी छवि किससे कैसी रहेगी। आपके व्यक्तित्व को मजबूत बनाता है, आपके शारीरिक रूप, रंग, सौंदर्य को निखारता है। और शुक्र वैसे भी भोग विलासिता के कारक ग्रह हैं। तो जब शुक्र आपके लगन में बैठेंगे तो आपके मन में प्रेम बढ़ेगा, स्नेह बढ़ेगा, दूसरों के प्रति लगाव की भावना होगी, आपकी जो सौंदर्य है उसमें वृद्धि होती हुई दिखाएगी और आप अपने आप को और बेहतर दिखाने का प्रयास भी करेंगे और अपने ऊपर खर्चे भी करेंगे। प्रेम संबंधों के लिए हालांकि थोड़ी सी सावधानी रखनी होगी, प्रियतम के बीच थोड़ी सी तनाव की स्थिति हो सकती है और यदि आप शादीशुदा हैं तो जीवन साथी के साथ बहुत ही अच्छा समय बीतेगा। पूर्ण रूप से प्रसन्न रहोगे, आपके बीच प्रेम बढ़ेगा, समझदारी में वृद्धि होगी। यदि आप विद्यार्थी हैं तो आपको मनपसंद विषय को पढ़ने का मौका मिलेगा और पढ़ाई में आपका खूब मन भी लगेगा। ये जो गोचर होगा ये आपके व्यापार के लिए अनुकूल रहेगा और यदि आप साझेदारी में बिजनेस करते हैं तो अपने पार्टनर के साथ अच्छा संबंध बनाकर आपको चलना होगा। इस दौरान किसी बात को लेकर कहासुनी हो सकती है। इस समय आप कोई संपत्ति खरीदने का, कोई वाहन खरीदने का मन भी बना सकते हैं। परिवार की जिम्मेदारियां निभाने के लिए आप सबसे पहले आगे आएंगे और इस समय अपने काम में आप आगे बढ़कर सहयोग करेंगे। भाग्य का साथ भी आपको इस महीने मिलने वाला है। आपको अपने काम में भी सफलता मिलेगी। परिवार में और कार्यक्षेत्र पर आपको मान सम्मान की प्राप्ति भी होगी। यदि आप जॉब करते हैं तो मेहनत अधिक होगी, लेकिन उस मेहनत का फल जब आपको प्राप्त होगा तो आपकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं होगा।
नौकरी बदलना चाहते हैं तो ट्रांसफ़र मिल सकता है, उस दिशा में आप ज़रूर प्रयास करें नौकरी बदलने की दिशा में अगर आप करना चाहते हैं तो। लेकिन विरोधियों से थोड़ी सी सावधानी रखने की आपको आवश्यकता होगी। इस दौरान वो आपको परेशान भी कर सकते हैं। तो शुक्र का जो प्रभाव होगा वो पूरे ही महीने आपके ऊपर अच्छा प्रभाव पड़ने वाला है। चौबीस चौबीस जनवरी तक की हम बात कर रहे हैं, चौबीस जनवरी तक आपके ऊपर अच्छा प्रभाव शुक्र का यहाँ पड़ने वाला है। अब हम दूसरे ग्रह की बात करते हैं जो कि बुध हैं। बुध ग्रह तेरह जनवरी को आपके बारहवें भाव में आ रहे हैं और ये गोचर आपके लिए खास तौर से विद्यार्थियों के लिए, छात्रों के लिए बहुत लाभदायक सिद्ध होगा। जो छात्र लंबे समय से उच्च शिक्षा के लिए विदेश जाकर पढ़ाई करने की योजना बना रहे थे तो उन्हें इस दिशा में सफलता मिल सकती है। ये गोचर आपको आध्यात्मिक कार्यक्रमों की तरफ भी प्रेरित करेगा। आप धार्मिक कार्यक्रमों का हिस्सा बन सकते हैं, उनकी तरफ रुचि आपकी बढ़ेगी। इस दौरान अपने जीवन साथी, पार्टनर या किसी करीबी दोस्त के साथ आप किसी यात्रा पर भी जा सकते हैं और जिससे आप प्रेम करते हैं उनके लिए ये समय चुनौतीपूर्ण रह सकता है। छोटी-छोटी बात पर मनमुटाव की स्थितियां हो सकती हैं, जिससे आपको सावधानी बरतनी होगी। यदि आप सिंगल हैं तो इस गोचर की अवधि के दौरान आपके लिए शादी के योग बन रहे हैं। जीवन में कोई खास व्यक्ति आ सकता है। बुध के प्रभाव से विवाह के योग भी बनते हैं और ये समय आपके लिए सबसे ज़्यादा उत्तम रहेगा। कार्यस्थल पर आपका काम भी प्रशंसनीय होगा, आप नई बुलंदियों को छू भी पाएंगे और शत्रुओं का जो प्रभाव है वो आप पर इस समय कम रहेगा। आप उन पर भारी इस समय पड़ सकते हैं क्योंकि चौदह जनवरी से ही सूर्य भी आपके साथ बैठने वाले हैं, यानी आपके बारहवें भाव में बैठने वाले हैं, जहां सूर्य और बुध का बुधादित्य योग का निर्माण हो रहा है। तो ये जो बुधादित्य योग बनेगा ये भी आपके लिए बहुत ही शुभ फल देके जाने वाला होगा। तो ये बुध का जो गोचर है ये आपके लिए अच्छे रिजल्ट्स लेकर आने वाला है। सूर्य की यदि हम बात करें, तीसरा ग्रह सूर्य है, सूर्य की बात करें तो चौदह जनवरी को आपके बारहवें भाव में सूर्य आ रहे हैं और सूर्य का बारहवें भाव में आना, बुधादित्य योग का बनना आपके लिए कई तरह के रास्ते खोलेगा। ये आपके सप्तम भाव का स्वामी है और इस दौरान आप के द्वादश भाव में प्रवेश करने से आपके लिए विदेश यात्रा के योग बन रहे हैं। देखिए, इस वर्ष आपके लिए पूरे ही वर्ष विदेश यात्रा के योग बने हुए हैं, लेकिन जनवरी माह से ही इसकी शुरुआत होती है। विदेश जाने की यात्रा इस जनवरी महीने में आपके लिए तैयार हो सकती है। अगर आप जाना चाहते हैं तो आपको इस समय वीज़ा भी मिल सकता है और प्रयास करेंगे तो निश्चित तौर पर सफल होंगे। इस समय आप स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। स्वास्थ्य थोड़ा सा कमज़ोर बेशक हो सकता है और खर्चों में भी वृद्धि होगी, लेकिन साथ ही साथ धन की प्राप्ति भी होगी, तो आप दोनों में सामंजस्य बना पाएंगे। आर्थिक रूप से आप ठीक ठाक रहेंगे, लेकिन धर्म संबंधी कार्यों में अधिक आप रुचि लेंगे। यदि आप एक व्यापारी हैं, व्यापार करते हैं तो अपने व्यापार में अच्छा लाभ अर्जित कर पाएंगे। विदेशी संपर्कों में आपकी वृद्धि होगी। जो बाहर विदेशी लाभ कमाते हैं, विदेशी कंपनियों के साथ जुड़े हुए हैं, उनके लिए बहुत अच्छा ये समय रहेगा।
इसके अलावा 24 जनवरी को शनि का भी राशि परिवर्तन होगा। शनि स्वराशि मकर राशि में प्रवेश करेंगे और आपके बारहवें भाव में शनि प्रवेश करेंगे। बारहवें भाव में शनि का ये गोचर आपके लिए शनि की साढ़े साती का प्रथम चरण शुरू होगा, जिससे मेहनत तो आपकी बढ़ेगी लेकिन आपको लाभ भी मिलेगा। ऐसा नहीं है कि शनि का गोचर से अगर आपके ऊपर साढ़े साती शुरू हो जाती है तो आप बहुत परेशान हो जाएंगे। आपको आपके कुछ ऐसे रिश्ते आपके लिए आगे आएंगे जो आपने नहीं सोचे थे और इस समय आपको अपने और पराये दोनों का पता चलेगा, कौन अपना है कौन पराया है। अगर आप नया कार्य करना चाहते हैं तो अपने सीनियर्स की सलाह लेकर आप काम शुरू कर सकते हैं। तो शनि के इस गोचर से एक तो आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। 24 जनवरी जैसे ही शनि राशि परिवर्तित करेंगे तो स्वास्थ्य में संबंधी स्वास्थ्य संबंधित कुछ परेशानियां हो सकती हैं, शारीरिक कष्ट आपको हो सकते हैं, तो स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना होगा। अगर आप नियमित तौर पर व्यायाम करते हैं, स्वास्थ्य का ध्यान रखते हैं, खान पान पर ध्यान रखते हैं, तो आप सही से इस समय को निकाल सकते हैं। खर्चों में बढ़ोतरी होनी निश्चित है, क्योंकि बारहवां भाव व्यय का भाव होता है और एक ही जगह पर कई ग्रह आपके इस महीने में 24 जनवरी से बैठने वाले हैं। सूर्य बारहवें भाव में और जो शनि है वो बारहवें भाव में, बुध भी बारहवें भाव में होंगे। तो इन ग्रहों का शुभ अशुभ दोनों तरह का असर आपको देखने को मिलेगा। लेकिन जो सूर्य और बुध का बुधादित्य योग चौदह जनवरी से बनेगा वो आपको आपके लिए लाभदायक स्थितियां बनाएगा। आप का लाभ बहुत अधिक इस समय मिलेगा और फिर इसके बाद पंचग्रही योग आपके लिए बनेगा तो वो बहुत ही फायदेमंद होगा। ये जो योग होगा ये राजयोग की तरह काम भी करेगा, राजयोग का काम भी इसमें रहेगा। बस जनवरी के अंत में आपको अपनी वाणी पर थोड़ा संयम रखना है, अपने खर्चों पर नियंत्रण रखना है, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। बाकी ये महीना आपका अच्छा जाने वाला है। इस महीने आपको कई मौके मिलेंगे, विदेश जाने का मौका मिलेगा। विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा ये समय रहेगा। आप अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं और आपकी की गई मेहनत से आपको सफलता मिल सकती है। देखिए, शनि जो है उनसे डरने की ज़रूरत नहीं है। शनि जो है वो कर्म फलदाता है। अगर आप अच्छे कर्म करते हैं तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। आपके अच्छे कर्मों का फल आपको निश्चित तौर पर मिलेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।